Hi and welcome to my channel Desified Ummey. So आज uh, मैंने एक इम्पॉर्टेंट आप लोगों के साथ जॉब्स के बारे में डिस्कशन करनी है। uh, बहुत ज़्यादा मुझे क्वेश्चंस आ रहे थे uh, कि जॉब्स अब के बारे में बता दें, पार्ट टाइम या दूसरी किसी भी किस्म की जॉब्स, और uh, ये कि uh, जो है गर्ल्स कौन सी जॉब्स कर सकती हैं, बॉयज़ के लिए कौन सी जॉब्स ज़्यादा मुनासिब हैं, और ये भी बता दें कि कुछ ऐसे क्या स्किल्स हम सीख कर आएँ जो हमें हेल्प करें जॉब ढूंढने में, करने में। तो मैंने सोचा कि इन तमाम क्यूरीज़ का एक ही आंसर करूं और एक ही छोटी सी वीडियो बना दूं जिसमें आपको मैं ये सारे जॉब से रिलेटेड कि क्या क्या चीज़ें आपको सीख के आनी चाहिए, कोई अगर ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको साथ बनवा के लाने चाहिए तो वो आज सारे मैं इस वीडियो में कवर करूँगी। और स्पेशली गर्ल्स से रिलेटेड बहुत सवाल आ रहे थे कि लड़कियों के लिए बताएं। वैसे तो मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो डाली है जिसमें मैंने गर्ल्स के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताया है, वो मैं यहाँ ऊपर लिंक भी दे दूँगी आपको। आ, लेकिन ये कि फिर भी मैं आप में को इस वीडियो में एक और दो तीन चीज़ें ऐसी बताऊंगी जो लड़कियां सीख कर आ सकती हैं और यहाँ पर उन्हें उसका फ़ायदा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली चीज़ जो लड़के लड़कियां दोनों इम्पॉर्टेंट है वो ये कि ड्राइविंग। हमारे पाकिस्तान में आपको पता है लेडी ड्राइवर्स को कितना डिस्करेज किया जाता है कि जी लड़की ड्राइविंग नहीं कर सकती, और अगर लड़की ड्राइविंग करती है तो बहुत ही बुरी ड्राइवर समझा जाता है लड़कियों को, which is not the case. आप जितने भी स्टूडेंट्स लड़कियां आ रही हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, ड्राइविंग ज़रूर सीखें। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मुझे ड्राइविंग नहीं आती और इसका आई I know कि एक बहुत ज़्यादा ड्रॉबैक है इसका, और अब मेरे हस्बैंड मुझे इनकरेज कर रहे हैं कि मैं ड्राइविंग सीखूं। सो इंशाल्लाह इंशाल्लाह I hope कि मैं फ्यूचर में ड्राइविंग ज़रूर uh, सीखने की कोशिश करूँगी, बट उसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। UK के जो रूल्स हैं वो इस तरह हैं कि अगर आप पाकिस्तान से आते हो और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, आपका फुल फुल ड्राइविंग लाइसेंस, तो उसको आप इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस पे पहले कन्वर्ट कराओगे पाकिस्तान से ही। अगर एक दफ़ा आपका ड्राइविंग लाइसेंस आ गया है तो उसके बाद with in with in a week आपको आपका इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाता है, ठीक है। तो आप अपना इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस लेकर यहाँ UK आओ और उस ड्राइविंग लाइसेंस की बेस के ऊपर आप एक साल तक गाड़ी चला सकते हो। आपके ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। बिकॉज सबसे अच्छी जो चीज़ है ना पाकिस्तान से ड्राइविंग सीख के आने की, वो ये कि आपको पता ही है वहाँ पर किस तरह से ड्राइविंग सिखाते हैं। आप किसी भी ड्राइविंग स्कूल में दाखिला ले लो या आप अपनी फैमिली से भी सीख सकते हो। कितना आसान है ना ड्राइविंग सीखना वहाँ पर, क्योंकि आप कोई भाई, अब्बू, किसी के साथ भी आप बैठ के तो ड्राइविंग सीख लो अपने घर की गाड़ी पे, कोई इशू नहीं होता, कोई रोक टोक नहीं होती। आपको पता ही है वहाँ का रूल्स रेगुलेशंस का।
यहाँ पे इस तरह नहीं है। यहाँ पे ड्राइविंग सीखना इतना मुश्किल है और इतना एक्सपेंसिव है, उसके ऊपर मैं एक पूरी अलग वीडियो बनाऊंगी कि ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए आपको यहाँ पे क्या क्या कुछ करना पड़ता है, कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो बहुत अच्छा है कि अगर आप वहाँ से अपना गाड़ी पे हाथ सेट करके आओ, ड्राइविंग लाइसेंस लेकर आओ। और उसमें सबसे जो अच्छी चीज़ है ना वहाँ सीखने की, वो ये कि एक तो आप आसानी से सीख लोगे और दूसरा बिल्कुल सेम हैंड ड्राइव है, यानी कि जिस तरह हम पाकिस्तान में हमारी जो रोड्स हैं, जिस जो हमारी ड्राइविंग है, बिल्कुल वही ड्राइविंग जो है ना वो यहाँ UK में भी है। यहाँ पर वो लेफ़्ट राइट वाला कोई चक्कर नहीं है कि आपका स्टीयरिंग दूसरी तरफ होगा, इस तरह नहीं है। यहाँ पे भी सिमिलर उसी तरह की ही गाड़ियाँ होती हैं और उसी हाथ पे ही स्टीयरिंग होता है जिस हाथ पे हम पाकिस्तान में चलाते हैं। एक साल तक आप यहाँ पर आके और कुछ नहीं तो आप डिलीवरीज की जॉब कर सकते हो। आप आते ही एक छोटी मोटी गाड़ी ले लो अगर आपके पास जॉब आपको मिल जाती है और आप कुछ सेविंग कर लेते हो, और उसके बाद आप उसके ऊपर एक साल तक गाड़ी चलाओ, अपना डिलीवरीज करो। डिलीवरीज में अच्छा पैसा बन जाता है यहाँ पर, बहुत अच्छा पे करती हैं। उबर ईट्स कर लो, जस्ट ईट कर लो, डिलीवरी के साथ आप लग जाओ। लेकिन उसमें ये है कि कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, वो अलग ड्राइविंग लाइसेंस की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपने कब अपना यहाँ का लर्नर लाइसेंस अप्लाई करना है और किस तरीके से वो चीज़ें चलती हैं। तो वो एक अलग डिटेल्ड टॉपिक है पूरा, उस पर मैं जल्दी एक और वीडियो डालूंगी। लेकिन पहला स्किल है driving, full driver licence and convert it to international driving licence, ये बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट स्किल मैं आपको कहूँगी कि अगर आपके हाथ में कोई भी हुनर है, स्पेशली स्पेशली लड़के को मैं लड़कों को कहूँगी और लड़कियाँ भी अगर इंटरेस्ट उनको हो तो आप किसी भी किस्म का ये प्लम्बिंग का, इलेक्ट्रीशियन का कोई छोटा मोटा कोर्स, अगर आपके पास टाइम है, अभी जनवरी इनटेक वाले इसको ज़्यादा बेहतर कर सकेंगे इन पे अमल, इन टिप्स के ऊपर, क्योंकि उनके पास अभी फिर भी कुछ टाइम है, तो आप कोई शॉर्ट कोर्स कोई इस तरह का किसी स्किल में कर, ये स्किल्स यहाँ पर बहुत हाई डिमांड में है और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई जॉब मिल जाती है तो they are very very well paying jobs. और अगर नहीं भी आपको जॉब मिलेगी तो भी आप अपना बहुत सारा पैसा बचा लोगे बजाय कमाने के, क्योंकि यहाँ पे अगर घर में कोई भी चीज़ ख़राब हो जाती है, कोई बिजली का स्विच है, कोई आपका कोई मशीन है, कुछ है, यहाँ पर इतना एक्सपेंसिव है ना ये सारा कुछ कि अगर आप किसी को कॉल करते हो, किसी कंपनी से आपको बंदा बुलाना पड़ता है, और अगर आप उसको कॉल करते हो तो आपके वो पर आवर के हिसाब से जो है ना, मतलब आपके सौ दो सौ पाउंड तो आराम से आपके लग जाएंगे कोई चीज़ ठीक कराने के लिए। तो इट्स वेरी वेरी एक्सपेंसिव. तो स्किल का आपको फ़ायदा ही होगा कि आप एटलीस्ट अपना आ, काम, अपने घर की चीज़ें आप चला पाओगे, कोई थोड़ा बहुत आप you know ठीक ठुक करके, और उससे आप अगर पैसे कमाओगे नहीं तो एटलीस्ट आपकी बचत बहुत होगी। बहुत सारी लड़कियां मुझे कह रही थी कि मेहंदी आर्ट, हिना आर्ट का या पार्लर का काम हमें आता है, तो वो आपके पास एक स्किल है, अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेशन है उसकी तो आप वो भी ज़रूर लेकर आएँ और that will help you.
आपके लिए जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं जितने ज़्यादा आपके पास स्किल्स होते हैं, ठीक है। तो आपके लिए बहुत अच्छा है अगर आपके हाथ में ये स्किल है, आप कहीं भी पार्लर्स वगैरह पर जॉब कर सकते हो या फिर आप अपनी सर्विसेज खुद भी दे सकते हो, ठीक है। अगर आप किसी के साथ काम नहीं भी करते तो आप अपने ओन पे थोड़ा बहुत अर्न कर सकते हो, एक साइड इनकम आपकी हो जाएगी। आप अपने जानने वालों में, फ्रेंड्स सर्कल में कह सकते हो कि मुझे ये काम आता है, you can buy some products at your home, at your flat and then you can do it from there. तो ये कि वर्ड ऑफ माउथ से आप अपना थोड़ा बहुत छोटा मोटा चला सकते हो, इतना कि जिससे आपका कुछ ना कुछ इनकम आता रहे। स्किल जो बहुत ज़रूरी मैं समझती हूँ है पर्सनल सर्वाइवल के लिए भी और जॉब्स हासिल करने के लिए भी, वो है कुकिंग। स्पेशली लड़के, क्योंकि लड़कियों को तो कुकिंग का इतना इशू नहीं होता है। मेजॉरिटी केसेस में लड़कियां, लड़कियों को कुकिंग आती है बट लड़कों को बिल्कुल नहीं आती। और यहाँ आके ज़ाहिर है आपको काम तो करना है, तो यहाँ पर जो एक बहुत पॉपुलर काम है वो है खाने पीने का। रेस्टोरेंट्स पे, टेक अवेज पे आपको काम मिलता है और वहाँ पे काम क्या होता है, पिज़्ज़ा आपने बनाना है या आपने करीज़ बनानी है। इंडियन पाकिस्तानी जो हमारा देसी खाना होता है, बटर चिकन, पालक पनीर, पालक गोश्त, ये चीज़ें यहाँ पे करीज़ वगैरह मिल जाती हैं आराम से टेक अवेज पे, और साथ में पिज़्ज़े का काम होता है। तो आप ये स्किल सीख कर आओ, स्पेशली लड़के अगर आप आ रहे हो और आपको लगता है कि ये काम आप कर सकते हो, तो आप कुकिंग का अपना स्किल ज़रूर सीख कर आओ। थोड़ा बहुत बेसिक पिज़्ज़ा बनाना आप ज़रूर सीखो, और आप दो चार अच्छी करीज़ अपने अपने घर में जो लेडीज़ हैं उनसे आप सीखो। ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करेगा क्योंकि यहाँ पे टेक अवेज का काम बहुत ज़्यादा है खाने पीने का, और आपको ईजिली ये काम यहाँ पर मिल जाता है। बाज़ लोग पेंटिंग करते हैं, बाज़ लोगों को शौक़ होता है ड्राइंग का। कोई भी अगर आपके पास स्किल है और आपके पास अगर उसकी कोई प्रॉपर सर्टिफिकेशंस वगैरह हैं तो that's a cherry on the top. लेकिन अगर आपके पास सर्टिफिकेशंस नहीं भी हैं तो भी अगर आपके पास टाइम है, जैसे जो जनवरी इनटेक में आ रहे हैं वो अपने इन स्किल्स को मज़ीद पॉलिश करें, कोई शॉर्ट कोर्सेज कर लें जिससे उनके पास कोई सर्टिफिकेशंस आ जाएं and then they can do it like a freelancer. तो वो भी मैं आपको एक अलग वीडियो में पूरा बताऊंगी कि आप किस तरीके से यहाँ पे कुछ वेबसाइट्स हैं उनको यूज़ करते हुए आप कुछ थोड़ा बहुत साइड इनकम आप जनरेट कर सकते हो। So that is another topic for another day. के बाद आ जाते हैं थोड़ा सा मज़ीद टेक्निकल स्किल पे। ये तो नॉर्मल स्किल्स हैं जो आपको आने चाहिए, कुछ टेक्निकल स्किल्स होते हैं वो तमाम लोग जो कि आईटी की फील्ड में इंटरेस्टेड हैं या कुछ भी टेक्निकल काम करते हैं क्रिएटिविटी से रिलेटेड, जैसे कि फ़ोटोग्राफी हो गई, प्रोफेशनल एडिटिंग हो गई, डाटा आजकल एनालिस्ट का काम बहुत ज़्यादा फ्रीलांसिंग पे हो रहा है, तो डाटा एनालिस्ट हो गए और डाटा इंजीनियरिंग और ये सारे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जितने भी आजकल ऑनलाइन फ्रीलांसिंग का काम जो चल रहा है, अगर आपके पास ये स्किल है, अगर आप ये नॉलेज जानते हैं तो that is Very very helpful for you. इससे आप अपने ओन पे काम कर सकते हो एज अ फ्रीलांसर। कंपनीज में तो आप जॉब्स अप्लाई कर ही सकते हो ऑब्वियसली, लेकिन उसमें आपको एक बहुत बड़ा एज ही होता है कि आपके पास एक टेक्निकल स्किल है, और टेक्निकल स्किल्स हमेशा डिमांड में होते हैं, स्पेशली आईटी रिलेटेड। आजकल ये डाटा एनालिस्ट और ये वाले जो स्किल्स हैं ये बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में हैं, तो आप यहाँ पर फ्रीलांसिंग कर सकते हो आराम से और उससे आप अच्छा अर्न भी कर लोगे। I know a lot of people who are doing that and they are earning well. So किसी भी किस्म का स्किल जो है ना वो छोटा बड़ा नहीं होता। अगर आपके हाथ में कोई भी हुनर है तो वो आपको फ़ायदा ही देगा, वो आपको कोई नुकसान नहीं देगा। So keep that in mind, keep motivated. अगर आप यहाँ तक आ जाओगे तो आप आगे पैसा भी कमा लोगे, वो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। जॉब्स आराम से मिल जाती हैं, बट ऑब्वियसली अगर आपके हाथ में एक या दो हुनर हों, कोई स्किल्स हों, तो उसका आपको फ़ायदा ही होगा। आपकी जॉब के लिए जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बढ़ जाती हैं, बजाय इसके कि आप सिर्फ सेल्स की स्टोर्स वगैरह पे कोई जॉब ढूंढो जो कि नॉर्मल स्टूडेंट्स करते हैं। बट इसके अलावा आप जो है ना और भी अपने स्किल्स से रिलेटेड जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ को भी एक्सप्लोर कर सकते हो, and that is very good. So keep all of that in mind. I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेटिव छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। Keep subscribing my channel, keep liking the content, give this video a thumbs up, and I will see you guys in another video. Bye bye.